Hello friends, welcome to our YouTube channel Learning Orbit and here's our next video of theories of intelligence. Guys, हमने अपने पहले सारी वीडियोस के अंदर theories of intelligence and intelligence के बारे में सब कुछ पढ़ा है। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखे तो मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगी। सो विदाउट एनी डिले हम आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो हमारी सिक्स थ्योरी है Gardner's theory of multiple intelligence. Gardner का कहना था कि जो Intelligence होती है वो किसी एक फैक्टर पर डिपेंड नहीं करती, आ, बहुत टाइप की Intelligence एग्जिस्ट करती है उनके हिसाब से। तो उन्होंने बहुत सारी Intelligence दी थी, इसलिए इसको मल्टीपल थ्योरी कहा गया था। तो हम उसको आज डिटेल में पढ़ेंगे। इंट्रोड्यूस बाय हॉवर्ड गार्डनर, इनका पूरा नाम था हॉवर्ड गार्डनर, साइकोलॉजिस्ट थे जिन्होंने मल्टीपल Intelligence की थ्योरी दी थी। सबसे पहला जो Intelligence उन्होंने बताया था वो था विजुअल स्पेशल Intelligence. जैसे कि आप नाम पढ़ के समझ सकते हैं, विजुअल प्लस स्पेशल, देख के जो किसी स्पेस को एनालाइज कर सके वैसी Intelligence. इसकी स्ट्रेंथ क्या है? विजुअल एंड स्पेशल जजमेंट, जिसका विजुअल एंड स्पेशल जजमेंट साथ में अच्छा हो वो वो है उसकी स्ट्रेंथ। कुछ करेक्टरिस्टिक है जिसकी विजुअल Intelligence अच्छी होगी उसके अंदर ये करेक्टरिस्टिक पाए जाते हैं mostly. Enjoy reading and writing, उस उस इंडिविजुअल को रीडिंग और राइटिंग पसंद होगी। Good at putting puzzles together, उनको पजल सॉल्व करना अच्छा होगा, अच्छा लगता होगा। Good at interpreting pictures, graphs and charts, वो अच्छे होंगे इंटरप्रेट करने में पिक्चर्स को, ग्राफ को, चार्ट्स को, उसके रेशियोज को स्टडी करने में and all. Enjoy drawing, painting and the visual arts, वो एंजॉय करते होंगे ड्रॉ करना, पेंट करना और विजुअल आर्ट्स करना। रिकग्नाइज पैटर्न ईजिली, वो पैटर्न बहुत अच्छे ईजिली रिकग्नाइज करते हैं। या आप कह सकते हैं उनकी रीजनिंग एबिलिटी अच्छी है, because आप देखते होंगे रीजनिंग के बहुत सारे क्वेश्चंस में पैटर्न्स वाइज क्वेश्चन होते हैं, तो पैटर्न्स को बहुत अच्छे से समझ पाते हैं। They have good understanding in patterns. Now potential career choice. अब पोटेंशियल करियर चॉइस पढ़ना इंपॉर्टेंट क्यों है गाइस? पोटेंशियल करियर चॉइस पढ़ना इसलिए इंपॉर्टेंट है, फर्स्ट ऑफ ऑल अगर आप किसी Exam में जाते हैं तो उसके अंदर भी ऐसा होता है कोई एक करियर दे देंगे आपको। फॉर एग्जांपल कि एक इंडिविजुअल है वो योगा करता है तो उसकी कौन सी Intelligence अच्छी होगी तो आपको चूज़ करना होगा, तो आपको एक बार एग्जाम्पल्स रिलेट करना आना चाहिए। एंड सेकेंडली आप किसी को काउंसिल या किसी को एज अ टीचर हेल्प कर सकते हैं कि वो अपने कौन से फील्ड में ज़्यादा अच्छा बेटर वर्क कर सकता है। So here some career options जो जिसकी स्पेशल Intelligence अच्छी हो उसके लिए। आर्किटेक्ट, ऑब्वियसली उसको स्पेस देख के जज करना होता है कि कहाँ पे क्या बनेगा और कितना स्पेस लगेगा, क्या डायरेक्शंस होंगी, पोजीशंस वगैरह। सेकंड है आर्टिस्ट, आर्टिस्ट को भी एक प्री इमेज लेके चलनी होती है हमेशा। सिमिलरली इंजीनियर, because उनको एट टाइम ऑफ स्टडी उनको बहुत माइन्यूट और एक्यूरेट डायग्राम्स तो ड्रॉ करने होते हैं, and after they after their study they have to work in practicals, and उसके अंदर भी उनको ज़रूरत होती है स्पेशल Intelligence की। सो now next है हमारा linguistic verbal intelligence. Linguistic as in बोला लिंग्विस्टिक वर्ड यूज़ होता है लैंग्वेज के, तो लैंग्वेज वर्बल Intelligence मतलब जहाँ पे वर्बल लैंग्वेज ज़्यादा यूज़ होती है वो।
स्ट्रेंथ क्या है इसका? वर्ड, लैंग्वेज और राइटिंग। एक इंडिविजुअल अगर बहुत अच्छे वर्ड्स को समझ पाता है, उसके मीनिंग्स को, उसकी अंडरस्टैंडिंग अच्छी हो, उसमें लैंग्वेज के अंदर बहुत अच्छा फ्लो हो, और राइटिंग, यहाँ पर writing is not good hand writing, good hand writing okay it's a good thing, but यहाँ पे hand writing in the sense की सॉरी यहाँ पे राइटिंग इन सेंसेस आप वर्ड्स को इस वे में राइट कर सके जैसे राइटर या पोएट करते हैं, आप उनको कह सकते हैं एग्जाम्पल अच्छा है उनका। सो, उनके करेक्टरिस्टिक्स क्या हैं? Good at remembering written and spoken information, वो सुनी हुई इन्फॉर्मेशन और लिखी हुई इन्फॉर्मेशन को बहुत अच्छे से याद कर लेते हैं और बहुत जल्दी याद कर लेते हैं। Enjoy reading and writing, obviously उनको रीडिंग और राइटिंग पसंद होती है। गुड एट डिबेटिंग और गिविंग परसुएसिव स्पीचेस, वो स्पीच में और डिबेट में बहुत अच्छे होते हैं। Able to explain thing well, वो खुद तो अच्छा समझते ही हैं लेकिन दूसरों को भी समझाने में बहुत अच्छे सक्षम होते हैं। Often use humour when telling stories, और उनकी जो स्टोरीज होती है वो बिना सिर पैर की नहीं होती, एक ह्यूमर ह्यूमर वाली होती है, विदाउट ह्यूमर नहीं होती। अब इसके अंदर पोटेंशियल करियर चॉइस कौन कौन सी होगी? राइटर या जर्नलिस्ट, या फिर आप पोएट भी देख सकते हैं। गाइस मैंने कुछ एग्जांपल दिए ताकि आप और सबसे रिलेट कर सकें। अब राइटर और जर्नलिस्ट तो ऑब्वियसली पोएट भी हो गई। लॉयर, अब लॉयर क्यों? क्योंकि लॉयर को जब अपना केस रिप्रेजेंट करना होता है तो उसको कौन से वर्ड यूज़ करना है, कैसी लैंग्वेज यूज़ करनी है कि उसका वर्ड उसका केस ज़्यादा इफेक्टिव लगे, तो इसलिए एक लॉयर और टीचर, क्योंकि सबके पास नॉलेज है लेकिन उस नॉलेज को बच्चे तक पहुंचाने की जो एबिलिटी होती है वो टीचर की भी अच्छी होती है, इसलिए टीचर की लिंग्विस्टिक स्किल्स अच्छी होनी चाहिए। ना लॉजिकल मैथमेटिकल इंटेलिजेंस, जहाँ पे मैथमेटिक्स एंड लॉजिक्स हो उसकी इंटेलिजेंस कौन सी होगी अच्छी? Logical mathematical intelligence. Analysing, problem solving and mathematical operation, जो बहुत अच्छे से प्रॉब्लम्स को एनालाइज कर सके और उसके अंदर मैथमेटिकल ऑपरेशन को यूज़ कर सके और एनालाइज कर सके। करेक्टरिस्टिक्स क्या क्या होंगे? एक्सीलेंट इन प्रॉब्लम सॉल्विंग, ऐसा इंडिविजुअल प्रॉब्लम सॉल्विंग में बहुत बेटर होगा। Enjoy think thinking about abstract ideas, उनको एब्स्ट्रैक्ट आइडियाज़ के बारे में सोचना पसंद होगा। Like conducting scientific experiment, they enjoy to do scientific experiment, उनको एक्सपेरिमेंट्स करना अच्छा लगता होगा। Good at solving complex computations, उसको कॉम्प्लेक्स कॉम्पिटिशन सॉल्व करने में भी वो बेटर हो गया एज़ कम्पेयर टू ऑल। इसके अंदर पोटेंशियल करियर चॉइसेस कौन कौन सी होगी? Scientist, mathematician, computer programmer, engineer and accountant. Now next है हमारा bodily kinaesthetic intelligence. Bodily kinaesthetic, जैसे कि वर्ड बता रहा है आपको, बॉडली are a body, और काइनेस्थेटिक, काइनेस्थेटिक आपने टेंथ तक के I think सबने पढ़ा था, सबने पढ़ा होगा काइनेटिक एनर्जी। काइनेटिक एनर्जी किससे रिलेट करती है? मोशन से। तो बॉडी के मोशन की बात हो रही है यहाँ पे, तो जिसका बॉडी का मूवमेंट बहुत अच्छा हो, बॉडी में कंट्रोल कोऑर्डिनेशन बहुत अच्छा हो जिस पर्सन का, उसकी बॉडीली काइनेस्थेटिक इंटेलिजेंस अच्छी होती है। स्ट्रेंथ क्या है इसका? Physical motor and motor control.
इसके अंदर करेक्टरिस्टिक्स क्या होगा? Good at dancing and sports without any doubt. जिसकी डांसिंग और स्पोर्ट्स अच्छी होगी उसकी बॉडी का एनेस्थेटिक अच्छी होगी ही। Enjoy creating things with his और और हर हैंड्स। उनको जो चीज़ें होंगी वो खुद के हाथ से बनाना, उसको खुद करना अच्छा लगता होगा। जैसे कि स्कल्पचर होते हैं जो पॉट मेकिंग वगैरह करते हैं वो। एक्सीलेंट फिजिकल कोऑर्डिनेशन, उनका फिजिकल कोऑर्डिनेशन बहुत अच्छा होगा। आप देखते होंगे बहुत लोग अपनी फिंगर्स को इतना पीछे तक बेंड कर लेते हैं, अपनी बॉडी को बहुत अच्छा बेंड करते हैं, बहुत फ्लेक्सिबल होती है, तो वो कोऑर्डिनेशन उनका अच्छा होता है। Tends to remember by doing rather hearing and seeing. उनको चीज़ें देख कर और सुन के नहीं, करके अच्छे से याद होती है। अब बॉडीली काइनेस्थेटिक में कौन सी अच्छी पोटेंशियल करियर चॉइस होंगी, कौन कौन सी होगी? डांसर, बॉडी बिल्डर, स्कल्प्टर जो पॉट्स वगैरह बनाते हैं, एक्टर एक्सेट्रा। यहाँ बॉडी यहाँ बिल्डर बोला है, इसका मतलब बॉडी बिल्डर है, जैसे जिम्नास्टिक वगैरह जो करते हैं दे वो सब के सब। Musical intelligence, musical intelligence music से रिलेटेड है ऑब्वियसली। इसके अंदर स्ट्रेंथ क्या है? रिदम एंड म्यूजिक। जिसको रिदम की और म्यूजिक की अच्छी नॉलेज हो, वो उसकी स्ट्रेंथ रखता हो, वो होगा म्यूजिकल इंटेलिजेंस में बेटर। इसके करेक्टरिस्टिक्स क्या होंगे? Enjoy singing and playing music instrument. उनको गाना और म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट को प्ले करना अच्छा लगता होगा। Recognise muting recognise musical patterns and notes easily. वो म्यूजिकल पैटर्न्स को और नोट्स को ईजिली रिकॉग्नाइज कर पाते होंगे। Good at remembering songs and melodies. Songs को और मेलोडीज़ को बहुत ईजिली और बहुत अच्छे से याद कर पाते होंगे with their tones, up and downs. Rich understanding of musical structure, rhythm and notes. उनको रिदम, नोट्स और म्यूजिकल स्ट्रक्चर की अच्छी अंडरस्टैंडिंग होगी। इसके अंदर पोटेंशियल करियर चॉइसेस क्या क्या हो सकती है? Musician, composer musician composer, singer, music teacher and conductor. Next है हमारा इंटरपर्सनल इंटेलिजेंस। इंटरपर्सनल मतलब क्या है? दूसरों को समझना, जो दूसरों को अच्छे से समझ सके। Understanding and relating to other people, जो किसी और को समझे और रिलेट कर सके अदर पीपल से। यहाँ पे सिंपैथी की बात नहीं हो रही कि आप दूसरों को सहानुभूति दे रहे हैं एंड ऑल, यहाँ एम्पैथी की बात होती है। एम्पैथी मतलब आप दूसरों अपने आप को दूसरों की जगह रख के उसकी उसकी फीलिंग्स को, उसकी भावनाओं को समझ सके और उसको रिलेट करके उसका सोल्यूशन या फिर एक ईजी वे बता सके या हेल्प आउट कर सके। सो, ऐसे लोग क्या होता है? गुड एट कम्युनिकेटिंग वर्बली, वो कम्युनिकेशन में जो वर्बली कम्युनिकेशन में अच्छे होते हैं। Skilled at non verbal communication और नॉन वर्बल कम्युनिकेशन में भी स्किल्ड होते हैं। See situation from different perspective, वो अलग पर्सपेक्टिव से सिचुएशन को देखते हैं। Create positive relationship with others, उनके जो रिलेटेड रिलेशनशिप्स होते हैं किसी पर्सन के साथ बहुत पॉजिटिव होते हैं। Good at resolving conflict and group, ऐसे पर्सन जो होते हैं वो ग्रुप के अंदर जो कॉन्फ्लिक्ट होते हैं उनको रिसॉल्व करने में अच्छे होते हैं। जैसे कि अगर आप देखते हुए पाँच चार सॉरी पाँच छः लोग अगर एक ग्रुप है तो उसके अंदर कोई एक पर्सन होता है जो उनके बीच के झगड़ों का हमेशा बहुत अच्छे से रिजॉल्व कर लेता है, ना किसी एक की एक किसी एक की साइड ना लेते हुए एक बीच का तरीका निकालता है, तो वो रिजॉल्व करता है कॉन्फ्लिक्ट के ग्रुप, तो उसकी इंटरपर्सनल स्किल्स अच्छी होती है। ऐसे में करियर चॉइसेस क्या क्या होती हैं? साइकोलॉजिस्ट, क्योंकि साइकोलॉजिस्ट का सबसे पहला काम यही होता है कि वो सामने वाले को समझे। Philosopher, similarly counsellor, sales person, sales person को भी सामने वाले को समझना ज़रूरी है ताकि वो ऐसी बात बोले ताकि उसको वो अच्छी लगे और उसका सामान ले ले। पॉलिटिशियन, ऑब्वियसली उनको ऐसे वर्ड्स की ज़रूरत है, ऐसी बातों की ज़रूरत है जिससे वो अपना और सबको अपनी तरफ अट्रैक्ट करे और वोट गेन कर सके। नेक्स्ट है हमारा intrapersonal intelligence. In sorry guys, मैं ऊपर चले गई अचानक से, एक सेकेंड। हम थे इंट्रापर्सनल पे, so here it is, inter, ये इंटर है, we are on intrapersonal. हाँ, सो इंट्रापर्सनल इंटेलिजेंस जहाँ पे हम खुद को अच्छे से समझ सकते हैं, जिसकी सेल्फ अंडरस्टैंडिंग अच्छी होती है, जिसको अपने लिए कोई भी डाउट्स नहीं होते, उसको ये तो क्लियर होता है एटलीस्ट कि वो क्या करता है, उसकी एबिलिटी क्या है और उसकी कमियाँ क्या हैं और उसकी प्लस पॉइंट्स क्या हैं। तो इंट्रोस्पेक्शन जो हमारा सबसे पुराना मेथड है, खुद को समझना एंड सेल्फ रिफ्लेक्शन, ये उसकी स्ट्रेंथ होती है। करेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं? Good at analysing his or her strength and weakness, खुद के प्लस पॉइंट्स और नेगेटिव पॉइंट्स को अच्छे से एनालाइज कर सकते हैं वो person. Enjoy analysing theories and ideas, उनको एनालाइज करना और थ्योरीज और आइडियाज़ को समझना अच्छा लगता है। अब वो एनालाइज कैसे करते होंगे? अपनी लाइफ से रिलेट करके उन्होंने कोई थ्योरी पढ़ी कि भाई एक थ्योरी है जिसके अंदर ऐसी कंडीशनिंग होती है, कुछ भी होती है, तो वो अपनी लाइफ में भी उसको रिलेट करते हैं। एक्सीलेंट सेल्फ अवेयरनेस, उनके अंदर सेल्फ अवेयरनेस बहुत अच्छी होती है। सॉरी, एक्सीलेंट सेल्फ अवेयरनेस होती है उनके अंदर। Clearly understand the basis for his or her own motivation and feeling, उनको अपनी फीलिंग्स और मोटिवेशन के जो बेसिस होते हैं उसके लिए वो बिल्कुल अंडरस्टूड होता है, क्योंकि मोस्टली बहुत लोगों को कॉन्फ्लिक्ट होते हैं कि उनके अंदर कोई फीलिंग या मोटिवेशन है तो उसका बेस क्या है, क्यों हो रहा है, किस लिए हो रहा है। लेकिन जो ऐसे लोग होते हैं जिनकी इंटरपर्सनल स्किल्स अच्छी होती है वो एटलीस्ट अपने बारे में बहुत अच्छे से क्लियर होते हैं। ऐसे में पोटेंशियल करियर चॉइसेस क्या क्या हैं? Philosopher, writer, theorist and scientist. Sorry guys, next है हमारा नेचुरलिस्टिक इंटेलिजेंस। नेचुरलिस्टिक क्या है? जैसे कि नेचुरलिस्टिक आप वर्ड से देख सकते हैं, नेचर की बात हो रही है यहाँ पे, एनवायरनमेंट, नेचर में कौन कौन आता है? हम भी आते हैं, एनिमल्स भी आते हैं, प्लांट्स भी आते हैं, तो यहाँ ओवरऑल एनवायरनमेंट की बात हो रही है। स्ट्रेंथ क्या होती है? Finding pattern and relationship to nature. Relationships nature से हमेशा प्लांट से, एनिमल से अपने आप को एक रिलेशनशिप में पैटर्न्स बनाते रहते हैं वो लोग। करेक्टरिस्टिक क्या है? Interested in subject such as botany, biology and zoology. उनको बॉटनी में, बायोलॉजी में, जूलॉजी ऐसे सब्जेक्ट में बहुत इंटरेस्ट होगा।
Good at categorizing good at categorizing and cataloging information easily, वो इंफॉर्मेशन को कैटेगराइज और कैटलॉग करने में बहुत बेटर होंगे। May enjoy camping, gardening, hiking and exploring the outdoors. उनको आउटडोर्स चीज़ें करना, कैंपिंग करना, गार्डनिंग, हाइकिंग वगैरह अच्छा लगता होगा क्योंकि उससे वो एनवायरनमेंट के और पास जाएंगे। Don't doesn't enjoy learning unfamiliar topics that have no connection to nature. उनको वो टॉपिक्स अच्छे नहीं लगेंगे जिस जिसमें कहीं नेचर की बात ना हो रही हो, तो वो उस चीज़ को पढ़ना पसंद नहीं करते, इंजॉय नहीं करते। ऐसे में पोटेंशियल करियर चॉइसेस क्या क्या है? Biologist, conservationist, gardener and farmer. अब इन सब का एक शॉर्ट रिव्यू है गाइज, I hope आपको ये पसंद आए। इसको हम श, आ, आ, मतलब शॉर्ट में देखते हैं सारी Intelligence है और साथ में उसकी डिस्क्रिप्शन और एग्जाम्पल इन the sense ये नहीं कि वो दिया है क्योंकि एग्जाम्पल ऊपर पढ़ चुके हैं, ये एग्जाम्पल है कि उसके अंदर क्या चीज़ें होनी चाहिए। सबसे पहला है हमारा बॉडली काइनेस्थेटिक। बॉडली काइनेस्थेटिक में क्या है? Ability to control movements and balance and agility to grace. यहाँ पे क्या example, sense of how one's body structure act and react in physically demanding situation की बॉडी को कैसे एक्ट करना चाहिए एक फिजिकली डिमांडिंग सिचुएशन में। Interpersonal ability to interact and understand other and interpret their behaviour, किसी को समझना और उसके बिहेवियर को इंटरप्रेट करना। स्किल क्या होगी? Gauging others moods and motivation, किसी और के मूड्स को और मोटिवेशन को तो अच्छा करना है फिर उसको गॉज कर देना। Interpers intrapersonal ability to understand and sense our self, खुद को समझना। स्किल क्या होगी? सेल्फ स्टीम, उनकी यूजिंग सेल्फ स्टीम हमेशा, सेल्फ एनहांसमेंट होगा। Strength of character solve strength of character और solve internal problems by self. Linguistic verbal ability to utilize language, language को यूज़ करने की एबिलिटी होगी अपनी। Skill at learning and using multiple language, उनकी उनकी स्किल किस में होंगे? वो मल्टीपल लैंग्वेज बहुत अच्छे से यूज़ कर पाते होंगे। Logical mathematical ability to mental ability to mentally process logical problem and equation, जो लॉजिकल प्रॉब्लम्स और इक्वेशन को बहुत अच्छे से हैंडल कर पाए। Skill at answering multiple choice question, ऐसे लोग जो होते हैं वो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस को बहुत ईजिली आंसर कर पाते हैं। Musical ability to perform and compose music, जो म्यूजिक को परफॉर्म कर सके और कंपोज कर सके। Skill at performing and comprehending the music, perform और कॉम्प्रिहेंस करना म्यूजिक, वही उनकी स्किल होगी। Naturalistic ability to identify and classify pattern in nature, how we relate to our surrounding, कि हम सराउंडिंग से कैसे रिलेट करते हैं उसके बीच में और अपने आप के बीच में पैटर्न फाइंड आउट करना। स्किल कैसी होंगी? At distinguish between differences between large number and similar topic, अलग अलग चीज़ को कैटेगराइज और कैटलॉग बहुत अच्छे से कर पाएंगे। Spatial ability to comprehend shapes and images and three dimension, ऐसे लोग जो होंगे वो शेप्स को three dimension, two D shapes, images को बहुत अच्छे से कॉम्प्रीहेंड कर पाएंगे, समझ पाएंगे।
Skill at putting puzzles together और मॉडिफाइंग स्कल्पचर्स। ऐसे लोग क्या होंगे, वो स्किल्ड होंगे इमेजेस को और मॉडिफाइंग स्ट्रक्चर को साथ में पजल आउट करने के लिए, उनको पजल सॉल्विंग पसंद होगी। I hope आपको ये क्लियर हो गया हो। Now next है हमारा वर्ड रिलेशन। हर चीज़ को एक मतलब हर एक स्किल के साथ एक वर्ड दिया गया है जिसको पढ़ना ज़रूरी है, बहुत जगह पूछा जाता है। फॉर एग्जाम्पल अगर हम लिंग्विस्टिक से स्टार्ट करते हैं, एक मिनट मैं इसको नीचे कर देती हूँ। हम लिंग्विस्टिक्स से स्टार्ट करते हैं। तो लिंग्विस्टिक किसका है, हमने लिंग्विस्टिक पढ़ा था, लैंग्वेज से रिलेटेड है। तो लिंग्विस्टिक बताता है हमें वो इंसान जिसकी लिंग्विस्टिक स्किल अच्छी होगी, वर्ड वो कैसा होगा, वर्ड स्मार्ट होगा, वो वर्ड्स के लिए बहुत स्मार्टली एक्ट करता होगा। लॉजिकल मैथमेटिक मैथमेटिकल जिसकी स्किल्स होगी वो क्या होगा, लॉजिक स्मार्ट होगा। उसके लिए एक वर्ड अगर यूज़ किया जाए तो लॉजिक स्मार्ट होगा। बहुत बार एग्जाम्स में आपको कोई एक स्किल बोल देंगे और बोलेंगे कि कौन सा स्मार्ट वर्ड उसके लिए यूज़ होगा, तो आपको ये वर्ड याद करना ज़रूरी है। नेचुरलिस्टिक के लिए क्या होगा, नेचर स्मार्ट होगा। स्पेशल के लिए क्या होगा, पिक्चर स्मार्ट होगा। और सारे के सारे गाइस इतना डिफिकल्ट नहीं है लर्न करना, क्योंकि इसका ना कहीं एक दूसरे से रिलेटेबल है। और वैसे स्पेस की बात हो रही है तो पिक्चर स्मार्ट होगा, नेचर की बात हो रही है तो नेचर स्मार्ट होगा, logical and mathematical logic smart होगा, लिंग्विस्टिक तो वर्ड स्मार्ट होगा, सिमिलरली बॉडीली काइनेस्थेटिक तो बॉडी स्मार्ट है वो person, musically smart musically intelligence अच्छी है उसकी तो म्यूजिक स्मार्ट है, इंटरपर्सनल अच्छी है तो वो पीपल स्मार्ट है क्योंकि वो दूसरों को समझ पाता है, और इंट्रापर्सनल है तो वो सेल्फ स्मार्ट है। I hope आपको ये सारे पॉइंट्स क्लियर हो गए हों। Now next है हमारा अ शॉर्टकट। इनको याद करने की, सारी स्किल्स को याद करने का एक तरीका है बहुत अच्छा, किलमेंस, जिसको बोलते हैं किलमेंस, K I double L M I N S. अब हर एक वर्ड एक चीज़ के लिए स्टैंड करता है। K is for kinesthetic, bodily kinesthetic, I is for interpersonal, L is for logic. अब लॉजिक है तो I think आपको अगर पूरा नाम याद है, आपको एल लॉजिक मालूम पड़ेगा तो logical maths obviously, L linguistic, M musical, I intrapersonal. आप इन दोनों को अप एंड डाउन कर सकते हैं, it's totally up to you. And naturalistic और एस स्पेशियल। तो ये हो गया आपका किलमेंस, सॉरी ये हो गया आपका किलमेंस। I hope I hope आपको क्लियर हो गया हो। Kinesthetic, interpersonal, logical, linguistic, musical, interpersonal, naturalist and spatial. So ये थी हमारी आज की गार्डनर्स की गार्डनर मल्टीपल Intelligence. Now हमारा नेक्स्ट नेक्स्ट थ्योरी है fluid and crystallized intelligence. Fluid and crystallized intelligence ये भी बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरी है और इसके ऊपर बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं। ये दी थी हमें रेमंड कैटल ने। इसके बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले फ्लूइड Intelligence होती क्या है, मतलब जो बहने लायक Intelligence होती है वो कौन सी होती है, the ability to understand new situation and solve novel problems without use of existing knowledge and experience. जब हम किसी नई प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं, उसको समझते हैं, किसी नई चीज़ को समझते हैं किसी नई प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं बिना अपनी किसी और नॉलेज के जो हमारे पास है, एग्जिस्टिंग नॉलेज जो हमारे पास है, बिना उसका यूज़ करें। मतलब हम किसी एक प्रॉब्लम में फंसे और वो प्रॉब्लम हमारे लिए बिल्कुल न्यू है, जितने भी हमने एक्सपीरियंस लाइफ में आज तक करे हैं वो उससे कहीं से कहीं तक रिलेट नहीं करती, तो वो क्या है आपकी, वहाँ पे आप जो अपनी Intelligence यूज़ करेंगे वो क्या है, वो आपकी फ्लूइड Intelligence है। ठीक है। यूज्ड इन डाइवर्जेंट थिंकिंग, ये कहाँ यूज़ होती है, डाइवर्जेंट थिंकिंग। गाइस मैंने आपको बताया था डाइवर्जेंट थिंकिंग मतलब आपके पास एक पॉइंट है और आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस हो, तो वो क्या होता है, डाइवर्जेंट थिंकिंग। तो ये कहाँ यूज़ होती है, जहाँ पे हमें डाइवर्जेंट थिंकिंग चाहिए होती है वहाँ पे यूज़ होती है फ्लूइड Intelligence. न्यू सिचुएशन में जहाँ पे आपके पास कोई एक्सपीरियंस ना हो वो न्यू सिचुएशंस हो गई। फॉर एग्जाम्पल आप फर्स्ट टाइम अगर Ctet के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आपके लिए वो एक नई सिचुएशन है। आपने आज तक Ctet जैसा कोई और Exam नहीं क्वालिफाई करा, ट्वेल्थ तक करे होंगे आपने बहुत सारे Exam, बट वो अलग है और Ctet का लेवल अलग है, तो वो क्या है आपके लिए एक नई सिचुएशन है। वहाँ पे अपना आप Exam को करते हुए आप फ्लूइड Intelligence यूज़ करेंगे अपनी। इनेट एबिलिटी होती है, मतलब ये इनहेरिटेड होती है, आपको इनबॉर्न मिली होती है। Can be affected, decrease और इंक्रीज, ये बढ़ सकती है और कम भी हो सकती है, पर कैसे, मतलब यहाँ पे ये नहीं कि अपने आप बढ़ेगी और कम होगी। अगर कोई एक्सीडेंट होता है तो ऐसा हो सकता है कि वो नॉलेज जो आपकी Intelligence है वो कम हो जाए। बहुत बार ऐसा हेड हेड इंजरी हो गई बच्चे को, चोट लग जाती है बचपन में, तो उसकी वजह से जो इफेक्ट होता है उसके लिए बोला गया ये डिक्रीज बाय एज, और एज के साथ ये कम होती जाती है। नेक्स्ट होती है हमारी क्रिस्टलाइज Intelligence. क्रिस्टलाइज Intelligence क्या बोलती है, ability to use knowledge and experience. ये हम तब यूज़ करते हैं कि हमें किसी चीज़ को पहले से हमें आता हो, अब उसी की नॉलेज को कहीं और यूज़ करना हो, तो वो होगी क्रिस्टलाइज Intelligence. हम अपने एक्सपीरियंस को, अपनी नॉलेज को जहाँ पे यूज़ करें वो ये होगी कन्वर्जेंट। आप समझ लो एक बार कि फ्लूइड Intelligence और क्रिस्टलाइज Intelligence एक दूसरे के जस्ट अपोजिट है। वहाँ पे हमने डाइवर्जेंट थिंकिंग यहाँ यूज़ करी, यहाँ पे हमने कन्वर्जेंट थिंकिंग यूज़ करेंगे। कन्वर्जेंट थिंकिंग में क्या होता है, हमें कोई एक ऑप्शन को चूज आउट करना होता है, ना कि बहुत सारे। ठीक है। डेवलप्ड बाय एनवायरनमेंट, ये क्या होता है, एनवायरनमेंट से डेवलप्ड होता है। मतलब हमें जैसा एनवायरनमेंट मिल रहा है, हम अपने एनवायरनमेंट में जो जो देख रहे हैं वही चीज़ सीख रहे हैं। एनवायरनमेंट का सेंस आपके आसपास के जो लोग हैं, आपने उनको कहीं पे एक्सपीरियंस में कुछ देखा तो आपने उनसे कुछ सीखा, आप अपने स्कूल में गए, आपने स्कूल में सीखा और उससे आपने कोई प्रॉब्लम सॉल्व करी अपनी नॉलेज लेके, उनसे एक्सपीरियंस करके। इंक्रीज विद एज, ये एज के साथ बढ़ती है। आप बड़े होंगे, आपका एनवायरनमेंट बेटर होगा और आपकी नॉलेज भी अच्छी होती रहेगी, क्योंकि वो उस टाइम फ्लूइड Intelligence जो होगी वो क्रिस्टलाइज में कन्वर्ट होती रहेगी। अब फ्लूइड एग्जाम्पल Intelligence के कुछ एग्जाम्पल है। पहला है चाइल्डहुड। जब हम बच्चे होते हैं तो हमारा क्या होता है, फ्लूइड Intelligence हो रही होती है, तो वो धीरे धीरे क्रिस्टलाइज में कन्वर्ट होती है। एक्वायरिंग न्यू स्किल्स, इसके अंदर क्या होता है, न्यू स्किल्स एक्वायर करते हैं, solve new problem and creating new things, problem को सॉल्व करते हैं और नई चीज़ क्रिएट करते हैं और अपने एक्सपीरियंस बनाते हैं। इस टाइम पे ये हमारी फ्लूइड Intelligence होती है। इमेजिनेशन क्रिएटिविटी, इसके अंदर इमेजिनेशन और क्रिएटिविटी बहुत अच्छा रोल प्ले करते हैं। और क्रिस्टलाइज Intelligence में क्या बात होती है, speaking in your native language. जब अपनी नेटिव लैंग्वेज में बोलते हैं तो वो हमारी क्रिस्टलाइज Intelligence है। क्यों क्यों क्योंकि हमने उसको एक्सपीरियंस करा है, उसको हमने बचपन से सीखा है। अब हम बोल रहे हैं, बचपन में क्या हमें आती थी? नहीं, हमने वो सीखा है, एक्सपीरियंस करा है, उसकी प्रैक्टिस करी है, तो वो क्या है, क्रिस्टलाइज Intelligence. ड्राइविंग ये आपकी हैबिट है, आपने सीखा उसको। जब आप फर्स्ट टाइम सीखे होंगे तो वो आपकी क्रिस्टलाइज थी, लेकिन जब आपने सॉरी वो आपकी फ्लूइड थी, बट अब अगर आपको आ गई है, आप उसको रोज़ कर रहे हैं, तो वो क्या है, आपकी ड्राइविंग क्या हो गई है, अब वो क्रिस्टलाइज हो गई। तो हैबिट के लिए आप बोल सकते हैं क्रिस्टलाइज Intelligence यूज़ होती है। Process and rules, process and rules के अंदर भी क्रिस्टलाइज Intelligence यूज़ होती है। क्यों? क्योंकि उसके अंदर आपने पहले उसके बारे में सीखा होता है, एक्सप्लेनेशन देखी होती है। फिर repeating techniques that have worked in the past, जो आप पास्ट में यूज़ कर चुके हैं उसको फिर से रिपीट करना होगा आपकी क्रिस्टलाइज Intelligence, अपने एक्सपीरियंसेस को यूज़ करके किसी चीज़ को सॉल्व करना। ये थी हमारी fluid and crystallize intelligence. I hope मैंने इसको बहुत शॉर्ट में और बहुत ईजी वे में समझाने की कोशिश करी है, आपको क्लियर हो गई हो, क्योंकि इसको लेके बहुत सारे कन्फ्यूजन होते हैं। अगर आपको कुछ समझना है तो प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, we will work on that. Now हमारी एट और लास्ट थ्योरी है Triarchic Theory of Intelligence. ये दी थी हमें रॉबर्ट स्टर्नबर्ग में। हाँ, ये बहुत रेयरली आती है, मतलब I think अभी तक Ctet में एक या दो बार आई है, लेकिन आई है तो हम इसका रिस्क नहीं ले सकते कि हम इसको छोड़ दें, तो इसलिए मैंने इसको लास्ट में लिया है। रॉबर्ट स्टर्नबर्ग, कम से कम आपको इसकी नॉलेज तो होनी चाहिए। रॉबर्ट स्टर्नबर्ग ने Triarchic Theory के अंदर तीन तरह की Intelligence दी थी। तो हर Intelligence के दो दो, मतलब एक Intelligence को दो नाम से जाना जाता है। पहली है हमारी एनालिटिकल Intelligence, इसको कंपोनेशियल, एक मिनट गाइस, एंड कंपोनेंशियल Intelligence. तो इसको एनालिटिकल या फिर कंपोनेंशियल Intelligence बोलते हैं। तो आपके पास कोई भी आप कंफ्यूज नहीं होंगे। इसके अंदर क्या होता है, एनालिटिकल होता क्या है गाइस, एनालिटिकल वर्ड ही बताता है कि किसी चीज़ को छोटे छोटे पार्ट्स में पढ़ना, और सिमिलरली कंपोनेंशियल वर्ड भी बोल रहा है कंपोनेंट्स में पढ़ना, उसको छोटे छोटे पार्ट में पढ़ना। तो आप किसी चीज़ को जब डिटेल में छोटे छोटे पार्ट्स में लेते हैं तो उसको कहते हैं कंपोनेंशियल, ठीक है। The internal knowledge of the type learned in a formal education and displayed in the ability to think critically and problem solve. किसी चीज़ को मतलब फॉर्मल एजुकेशन में जो पढ़ते हैं, कहीं पे भी आपने आ, एक सेकंड में इसकी लाइट थोड़ी या हाँ, तो किसी भी चीज़ को आप जो अपनी फॉर्मल एजुकेशन में आप नॉलेज को लेते हैं वो सब के सब कहाँ आती है, एनालिटिकल एनालिटिकल Intelligence में आती है, Intelligence में आती है। इसके अंदर क्या आता है, फॉर एग्जांपल आप अभी Ctet के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप उसके हर कंपोनेंट पे जाते हैं, उसके हर एक कंपोनेंट को एनालाइज करते हैं। अलग अलग सब्जेक्ट्स है, बहुत सी डी पी है आपके पास, साइकोलॉजी है, पेडागॉजी है, मैथ्स है, हिंदी है, इंग्लिश है, तो उन सबको आप अच्छे से स्टडी करते हैं, उसकी नॉलेज लेते हैं और वही फॉर्मल एजुकेशन में आता है, तो वो क्या है आपका एनालिटिकल Intelligence है। इसके अंदर क्या होता है, क्रिटिकली और think critically and problem solve करता है एक इंडिविजुअल जिसकी एनालिटिकल या फिर कंपोनेंशियल Intelligence बेटर हो। फॉर एग्जांपल, एक क्लास के अंदर एक बच्चा जो बहुत अच्छा क्लास के अंदर हमेशा रिप्रेजेंट करता है, फर्स्ट आता है, वो हर सब्जेक्ट के अंदर बहुत अच्छा स्कोर करता है, तो उसकी एनालिटिकल Intelligence बहुत अच्छी है क्योंकि वो जो ये एजुकेशन से रिलेटेड चीज़ें हैं वो बहुत बेटर कर रहा है। Now next है हमारा क्रिएटिव या फिर एक्सपीरियंशियल Intelligence. क्रिएटिव मतलब क्या है? क्रिएटिव मतलब वो किसी चीज़, हर चीज़ को एक न्यू वे में देखना, हर चीज़ के लिए अपने तरीके ढूंढना, वो होता है क्रिएटिव। ये नहीं कि किसी ने जो पढ़ा दिया वो। अब एनालिटिकल क्या था, एक ट्रेडिशनल वे है। ट्रेडिशनल वे में ही स्टार्टिंग से ही Intelligence को नॉलेज से बोला गया है कि जो पढ़ने में अच्छा है वो इंटेलिजेंट है। तो एनालिटिकल वे उस क्रिटिकल थे सॉरी उस ट्रेडिशनल वे पे वर्क करता है। लेकिन क्रिएटिव में क्या होता है, उन्होंने Intelligence क्रिएटिव बच्चों को ही माना क्योंकि क्रिएटिव बच्चे बहुत बार स्कोर कम करते हैं लेकिन उनकी क्रिएटिविटी होती है, वो हर क्वेश्चन को अपने तरह से सॉल्व करना चाहते हैं, हर चीज़ का एक अलग सोल्यूशन चाहते हैं। लेकिन जो एनालिटिकल Intelligence वाले होते हैं उनको जो पढ़ाया जाएगा वो उसी चीज़ को और अच्छा करेंगे, उसमें उतनी वो अपनी क्रिएटिविटी नहीं दिखाते हैं। तो वो ट्रेडिशनल Intelligence है उनके पास और यहाँ पे क्रिएटिव Intelligence है। एक्सपीरियंशियल, एक्सपीरियंशियल का मतलब क्या है यहाँ पे, एक्सपेरिमेंट नहीं, एक्सपीरियंशियल का मतलब है एक्सपीरियंस करना, हर चीज़ को एक्सपीरियंस करना चाहेंगे कि नहीं किसी ने पढ़ा दिया it's not enough, हमें अपने तरह से कुछ और देखना है। तो इन्वॉल्व इंसाइट, इसके अंदर इंसाइट इन्वॉल्व होती है, सिंथेसिस, हर चीज़ को साथ में देखने की कोशिश, ability to react a novel stimuli and situation, अलग अलग स्टिमुली पे और सिचुएशन पे अलग अलग तरह से रिएक्ट करना, क्रिएटिव चीज़ें देखना वो, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा प्रैक्टिकल या फिर कॉन्टेक्चुअल Intelligence. प्रैक्टिकल मतलब खुद करके देखना या फिर कंटेक्स्ट में, हर चीज़ को कंटेक्स्ट में देखना। ये Intelligence वो पर्सन यूज़ करता है जो डे टू डे लाइफ में मोस्टली यूज होती है, ठीक है। The ability to grasp, understand and solve real life problem in every day. जो पर्सन रियल लाइफ प्रॉब्लम्स को हर दिन यूज़ कर रहा है, उस चीज़ को अंडरस्टैंड करता है, वो उसकी होती है प्रैक्टिकल Intelligence या फिर कंटेक्चुअल Intelligence बेटर। ये थी हमारी तीन Intelligence जो हमें स्टर्नबर्ग ने बताई थी। I hope आपको ये सारे Intelligence की थ्योरी समझ में आ गई हो। अगर आपको कोई भी थ्योरीज में कोई भी डाउट है तो प्लीज़ हमें बताइए, we will work on that. Thank you guys, thank you for watching. Please like, comment, subscribe and share to all of your friends. Thanks, stay tuned, learn together and great, grow together.